Hello everyone, welcome back to my channel और आज मैं आपके साथ अपना flawless Korean like glass skincare routine शेयर करूँगी आप सभी को पता ही होगा कि Korean girls की skin की तारीफ हर जगे होती है क्योंकि आपने देखा ही होगा कि Korean girls की skin जो है वो बहुत साथा glowing and glass skin होती है Korean skincare products काफी महंगी होते हैं But you know Koreans भी इन products के अदाबा अपने skin के लिए home remedies का भी use करती है जिन में से सबसे ज़्यादा वो लोग rice water का use करती है फिर चाहे बात skin की हो या फिर hair की दोनों के लिए ही rice water बहुत साथा use किया जाता है So मैं भी Korean glasses की नचीव करने के लिए regularly rice water का use करती थी जिसे मेरे skin before and after आप देखी सकते हैं कितनी ज्यादा clean and flawless हो गई है Skin complexion में फरक आ गया है Acne खतम हो गई है And even skin जो है वो बिलकुल ठीक हो गई है और skin जो है वो बिलकुल fair हो गई है और बिलकुल Korean skin लगनी शुरू हो गई है So, इस वीडियो में मैं आपके साथ rice water बनाने के two methods शेयर करूँगी जिन्हें यूज करके मैंने Korean glass skin achieve की है बहुत ही easy method है अगर आप भी इस तरह से rice water का use करेंगे तो आपके skin भी इस तरह से मेरे skin जैसे ही हो जाएगी तो remedy जानने से पहले वीडियो को like कर ले चैनल को ज़रूर subscribe कर ले और bell के icon को भी प्रेस कर ले जिसे की मेरी और भी amazing videos की notification सबसे पहले आपको मिलती रही So, इस वीडियो का main ingredient है rice Guys, rice में बहुत से vitamins and minerals होते है इसमें vitamin A होता है जो skin को flawless करता है इसमें vitamin B होता है जो skin पर barrier बनाता है और हमारे skin को inflammation से बचाता है और जब हम rice से rice water बनाते हैं तो इसके benefits और भी ज़ादा double हो जाते हैं हमारे skin के लिए Rice water को बनाने के two methods हैं तो पहले हम first method को बनाएंगे First method में आपको शाहिए four spoon rice इन rice को आपने अच्छे से wash कर लेना है जब अच्छे से wash हो जाए rice तो आपने एक pan लेना है और उसमें one cup water add करना है boil करने के लिए जब पानी boil हो जाए तो इसमें आपने ये wash किये हुए rice और इसे low flame पर रखना है 15 मिनट तक इसे पकने के लिए तो 15 मिनट बाद जब rice अच्छे से पक जाए और इसका पानी भी अच्छे से पक जाए तो आपने इन rice को stain कर लेना है पानी को अलग कर लेना है और rice को अलग कर लेना है boil करने के बाद आप देखूगे कि करीब half boiled rice water ही इसमें रह जाएगा अब इस पानी को आप fridge में रख ले या फिर room temperature में ही इसे ठंडा कर ले उसके बाद हम इसे किसी भी spray bottle में transfer कर लेंगे और अब इसमें हम add करेंगे one vitamin E capsule oil तो जी ये हमारा first method से rice water बनके ready है rice water बहुत ही अच्छा रहता है ये हमारे skin के लिए मैं इसे as a toner अपने skin पर use करती हूँ और इससे मेरी skin बहुत साथा clean and flawless रहती है इस method से बने rice water को आप fridge में रखके one week तक use कर सकते हैं तो चलिए अब हम second method से rice water बनाएंगे so second method में हम four spoon rice लेंगे और इने एक बार पानी से अच्छे से wash कर लेंगे then आपने wash किये हुए rice में one cup water एड़ करना है और इसे overnight रखना है next morning हम इसे strain करके पानी और rice को अलग-अलग कर लेंगे और ये जो पानी हमने strain किया है इसे हमें एक spray bottle में transfer कर लेंगे और अब इसमें हम one vitamin E capsule oil एड़ करेंगे so ये हमारा second method से rice water बनके ready है इसे आप 2-3 दिन तक ही use कर सकते हो इसे मैं day and night two time अपने face पर spray करती हूँ rice water में anti-oxygen and amino acid होती है जो skin को acne से दूर रखते है आपके face के extra oil को control करते है ये आपके skin को बहुत जादा hydrate करेगा dark spots को कम करेगा acne को खतम करेगा और आपके freckles and pigmentation को तूर करेगा और इस skin को fair and glowing बनाएगा और इसके regular use से आप एक glass skin achieve कर सकोगे so personally मैं prepare करूंगी कि आप first method से ही rice water बना के use करें क्योंकि इसमें rice and water दोनों ही boil होने से इस rice water में rice के सभी benefits आजाते है और इस skin पर यह बहुत ही अच्छे से work करता है तो आप भी इसे बनाए और जरू ट्राइ करें और वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को like कर दे और चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले see you in next video guys bye